हम अंजनी सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्रीराम बुलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम अंजनी सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्रीराम बुलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनमार, तुम तो हो बड़ बलवार हे राम भक्त हनमार, तुम तो हो बड़ बलवार गौत मरे सीन शाप दिया था माता आंजनी को कहने लगे कि तुम कुमारी माता पंजाओ बोली अंजनीर इस वर्ये मैं होने ना दूँगी अपने आपको एक गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुस को देखू ना मैं ये होगा कैसे जाएगा ये शाप तुम्हारा बेर था ही ऐसे अपने आपको एक गुफा में उसने बंद किया छोटा सा एक छित्र था बस जिसमें आई हवा हुआ है क्या फिर इस से आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई वरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़ बल्यवान मोहन रूप जो विष्णो जी ने भोले को दिख लाया काम बेग फिर भोले जी को रूप देख चड़े आया काम बेग अब भोले जी से रोका ना जाए प्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजना बैठी जिसको गवतमरिसी का साप कान में उसके डालो बिंदू जाकर भोले आओ काम बेग ये आपका तो यूँ व्यर्त न जाएगा गवतमरिसी का साप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलग जगाते है पावन कथा सुनाते है भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते है हम कथा सुनाते है हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बल्यान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बल्यान बोले जी की अलग जो अंजना के कान पड़ी पैठी धान लगा कर थी वो सुनकर हुई खड़ी बोली अंजना जोगी मुझे को बाहर ना आना बंग करना है शाप्रसी का मैंने है ठाना कहने लग भोले है देवी हमें लगी है प्याँ पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खाँ अपने कान को इस छित्र के पास मिलाओ तुम बिना तच्छिणा किसी का पानी ना पीते हैं हम कान में वो फिर अंजनी मा के वेग पढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम गुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमात तुम तो हो बड़ बलवात हे राम भक्ति हनुमात तुम तो हो बड़ बलवात पोली अंजनी है जो गी ये क्या है तुमने किया सच ही हो गया साप आज जो रिसिगाउ तम ने दिया कहने लगे के हैं जनी इसको ना समझो सा ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद हैं भोले ना होगा जो ये बालक वो बना बीर कहाएगा कॉमार भी भंग तुम्हारा ना हो पाएगा राम भक्त इसे लोग कहेंगे और नाम हनुमार मत समझो ये श्राप है तुमको ये तो है वरदा भोले नात तो फिर कैलास पे लोट ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे श्री राम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बले मार हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बले मार अवन के जरिये कान से होकर ये है गर्ब में आए इसलिए तो बजरंगी है पवन पुत्र कहलाए किंतु गर्ब में पड़ गई इनको बानर की छाया इसलिए तो बानर जैसा रूप इन्होंने बनाया पजपन से ही हुए है ये तो बड़े वीर बलमार बोले जी ने जैसा कहा था रखा नाम हनुमार देखके एक दिन आसमान में लटक रहा पलला उड़कर पहुँच गए बजरंगी ऐसा किया कमार समझ के फल वो सुर्य देव को निगल ही जाते है पावन कथा सुनाते है भाई भरत समान जिन्हे स्रीराम बुलाते है हम कथा सुनाते है हे राम भत्य हनुमार तुम तो हो बड़ बलवार हे राम भत्य हनुमार तुम तो हो बड़ बलवार सुर्य देव को जो निगला तो हुआ घोर अंधिकार सारी ही स्रिष्टी में मच गई फिर तो हाहा का सारे देवी देव तभी तो होने लग व्याकुल हनुमत निगल गए सूरज को समझ के मीठा फल होए कत्रित वो हनुमान के पास में फिर आए बाहर निकालो सुर्य देव को रहे है समझाए जित्ती बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रोध में भरकर इंद्र देव ने बच्च लिया है ताउ बच्ज प्रहार से हनुमान मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिनहें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्मान ही राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्मान फिर तो पवन देव ता आये सुत का जानने हाई ये क्या किया है इंद्र देव वो हुए क्रोध सेला छोटे छोटे पालक पे कर दिया वज्र प्राहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और ये संसा इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना अतो सब हुए व्याकुल पवन देव ने लिया बेग को रो सास भिले ना सब का फिर तो हो गया था दुसर वार प्रम्हाजी फिर पवन देव से बोले हाथ पसाओ हनुमान की वज्ड देह प्रम्हा जी बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई वरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरत्य हनुमान तुम दो हो बड़े बलवान कोवन देव ने ब्रह्मा जी की लिंतीली है मार वज्ड देह का ब्रह्मा जी ने दिया उन्हें वर्दान सुर्य देव हनुमान के मुख से फिर आए हैं बाहर हुआ उजाला सब देवों ने बोली जै जैकार खेलत खेलत फिर वो एक जंगल में आते हैं रिसी मूख के पुत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कूद फिर उने देख कर करने लगे हनुमान रिसी मूख से करी सिकायत फिर बच्चों ने आ रिसी मूख के साप से वो बल अपना भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यों हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यों किस किंधा परवत पर फिर तो हनुमान आए वानर राज सुक्रियूने से नामे लिया मिलाएं राजा जसरत के घर जन में पुर्सों तमसीरां खुसी मनाए नगरी सारी हो रह मंगलगां भोले बाल रूपी नरसन राम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम बानर बन जाओ और मैं बनू मदारी बाल रूपी राम छबी दोनों देखेंगे प्यारी बन के मदारी आयोध्या में वो खेल दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चर्चा छिड़ी आयोध्या में इक आया अजब मदारी वानर का वो खेल दिखाये देखे नगरी सारी पूर सोतम स्री राम खेल को देखन चाहते हैं राजा दसरत फिर उनको महलों में बुलाते हैं भोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल दिखाया बोले राम ये बानर तो है मेरे मन को भाया ये बानर तो मैं रखूंगा बोले है स्री राम माने ना स्री राम तो लेकिन रूठ ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरती समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भग्त्य हनुमार तुम तो हो बड़ बल्वार माने ना स्री राम वही तो बानर लेना चाहे अपने मंत्री को राजाने खोजन है भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परवत किस किंधा वानर राज सुक्रिवन आकर उनको सीस जुकाया बुला लिया हनुमान उनके संग में अयोध्य पठाया भक्त और भगवान का फिर तो ऐसा मिलन हुआ फिर बोले स्री राम हम ये लीला रहे दिखाओ अब तुम जाओ हनुमान हम बनबास को आते है पावन कथा सुनाते है बाई बरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते है हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चोदाह परस को सिरी राम जब आए है वनवान बलिवद करके सुक्रियू से फिर किये मित्र ताखा सीता मा की खोज में निकली सब बानर सेना लंका जाने के लिए है हनुमान को चुना सिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी उडारी सौयो जन का सागर लांगा और लंकिनी मारी सीता माता को जागर के किया है फिर पेड़ा बाग उजाणा और अच्छेका कर दिया काम तमाँ सोने की लंका को जला के राख बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमा तुम तो हो बड़ बलवा हे राम भक्ति हनुमा तुम तो हो बड़ बलवा बना किसे तू फिर कर दी है लंका नगरी चढ़ाई जटे रहे स्री राम के संग में जब भी मुसीबत आई अपनी गता से जाने कितने तानों मारे हैं स्री राम के बोल रहे मुख से जैकारे हैं लखन लाल और मेगनात में युद्ध हुआ भारी मेगनात ने जब लक्षमन को सत्ती थी मारी सुर्योद ऐसे पहले जाकर संजीवन लाएं भरत समान राम प्रभू ने भाई बत लाएं राम प्रभू तुम्हें कुस हो करके गले लगाते हैं पावन कता सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान लंक विजय कर लोट सभी जब योध्या आते हैं सिरी राम ने सबको ही उपहार भी बाटे हैं मोती की माला हिस्से में आपके आई है तोड़ी मोती माला ता तो तले चब आई है लंका पती विभी सन ने फिर कह दी ऐसी बाट तोड़ी मोती माला आखिर है बानर की जाए इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखराए हैं क्या हिर दै में तेरे भी सी आराम समाए हैं फाड के सीना सी आराम का दरस कराते हैं पावन कथा सुनाते हैं पाई भरत समान जिने सी आराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरते हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भरते हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान वीरों के हैं वीर ये अपने महाभीर हनुमान राम भक्त हैं बड़े निराले गुड़े और बलकी खार सिरी राम की आग्या कासत पालन है करते भूत पेते और दुर्जन दुष्ट भिनाम से ही डरते हे बज रंग बली रखना हम पे किरपा की छाया डी अस पालन सुमर सारता तेरा ही गुन गाया हनस राज रेल हन ने बनाया चोनो टेक चैनल सुनेगा जो भी इस गाथा को होँगे काम सफ़र होजी सुरेस से लाखों भक्त भिसीस जुकाते हैं पावन कता सुनाते हैं भाई भरत समान जिने सृरी राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं ही राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बलवान